दालों की कीमतों को लेकर यूपी सरकार के एक मंदरी का वीडियो वाइरल हो रहा है दरसल बाद दाल के बढ़ते दाम को लेकर हो रही है मंदरी साब कोई और नहीं बल्कि यूपी सरकार के क्रिशी मंदरी सूर्य प्रताब शाही जी है इस वीडियो में मंदरी जी प्रेस कॉन्फरेंस के दोरान कहते नजर आ रहे है कि दाल की कीमत 100 रुपे किलो से ज़्यादा कही नहीं है इस पर पतरकारों ने उनसे पूछा कि 100 रुपे किलो दाल कहा मिल रही है तो मंदरी सूर्य प्रताब शाही हसने लगे तो क्या सच में दाल की कीमत 100 रुपे से ज़्यादा कई है जब इसकी परताल की तो मामला कुछ और ही निकला आईए आपको भी बताते हैं क्या है दाल की कीमतों का रियालिटी चेक सरकार की इस वेबसाइट जिस पर हर रोज दाल की कीमत अपडेट होती है इसके मताबिक केवल चना दाल को छोड़ दिया जाए तो बाकि सभी दाल 100 रुपे किलो के पार है अरहर दाल की आउसत कीमत 167.38 रुपे है जबकि इसकी अधिकतम कीमत 207 रुपे प्रति किलो है अरहर दाल की नियमतम कीमत 124 रुपे प्रति किलो है ये अभी ये सभी कीमत सरकारी है जो मंत्री जी के बयान के बिलकुल अलग है ये सभी कीमत 9 जुलाई की है जिस दिन का मंत्री जी का वीडियो है अरहर दाल के बाद अब आते हैं उड़त दाल पर सरकारी वेबसाइट के मताबिक उड़त दाल की ओसत कीमत 127.73 रुपे प्रतिकिलो है जबकि इसकी अधिक्तम कीमत 180 रुपे प्रतिकिलो है वही मुंग दाल की बात करें तो 9 जुलाई को इसकी ओसत कीमत 118.98 रुपे है वही इसकी अधिक्तम कीमत 180 रुपे प्रतिकिलो है अब आते हैं मसूर दाल की कीमत उपर मसूर दाल की ओसत कीमत 94.31 रुपे प्रती किलो है जबकि इसकी अधिक्तम कीमत 174 रुपे प्रती किलो है वही चना दाली कीमतों की बात करे तो 9 जुलाई को इसकी अधिक्तम कीमत 193 रुपे किलो है जबकि न्योंगतम कीमत 89.24 रुपे है ये तो हुई बात देश भर की, अब बात करते हैं उत्तरपदेश की, जहांके मंत्री जी का ये बयान है, डिपार्टमेंट आफ कंजूमर अफेर्स की वेबसाइट के मुताबिक 9 जुलाई को यूपी में चना दाल की कीमत 85.07 रुपे किलो है, भही एक किलो अरहर दाल की कीमत 165.36 रुपे है, उड़क दाल की बात करें तो इसकी कीमत 122.47 रुपे प्रतिकिलो है, मुंग दाल की बात करें तो इसकी कीमत 115.73 रुपे प्रतिकिलो है, हाँ मसूर दाल जरूर 100 रुपे से कम है, यूपी में, इसकी कीमत 93.71 रुपे प्रतिकिलो है, ये सभी आकडे हर रो उस वेब साइट पर अपडेट होते हैं ये सभी कीमतें 9 जुलाई 2024 की हैं दालों के दामुस याद आया कि 2019 में चुनाव प्रचार के दौरान स्मिती इरानी ने अमेठी की जनता से 13 रुपए किलो चीनी देने का वादा किया अब चुनाव आया तो अमेठी के हर चौक चौरा वादा स्मिती इरानी पर भारी पड़िया और वो चुनाव हार गई वही अब देखना है कि अगर मंत्री जी के 100 रुपए किलो वाली दाल जनता खुजने लगी तो क्या पता स्मिती इरानी वाल यूपिक में भाजपा कावी ना हो जाए